नमस्कार दोस्तों, Vrat Vidhi Upay में सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, माघ के महीना बहुत ही पावन महीना होता है। माघ के महीने में की गई जप, तप, दान, पुण्य, हवन और पूजा पाठ की उतना ही फल मिलता है जितनी कार्तिक के महीने में होता है। मान्यता अनुसार माघ के महीने में जो भी व्यक्ति संयम पूर्वक जीवन यापन करते हैं तथा माघ के महीने का नियम विधि पूर्वक मानते हैं, उनके घर में कभी भी धन संपत्ति किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती है। माघ मास की पूर्णिमा तिथि अपने आप में विशेष होते हैं। साल के ग्यारहवें महीने का नाम माघ महीने है और माघ के महीने में पूरे महीने हमने माघ स्नान किया, माघ नियम का पालन किया तथा भगवान श्री कृष्ण की पूजा की, साथ में माघ महात्म्य श्रवण किया। इससे हमें कई सारा पुण्य अर्जन हुआ है। जो लोग माघ के महीने में स्नान, दान, पूजा, तप या व्रत नहीं कर पाए हैं, वो इस लास्ट के दिन में, माघ के महीने की पूर्णिमा के दिन में ये सब करके अपने पूर्व जन्म तथा यह जन्म का पापों से मुक्ति पा सकते हैं। इस दिन पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय होती है। इस दिन कुछ उपायों के द्वारा हम माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं और साथ में ही माघ पूर्णिमा के दिन चंद्र दोष से भी मुक्त हो सकते हैं। दोस्तों, जिनकी भी कुंडली में चंद्र दोष रहता है, उनकी मन से वो बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं। किसी भी काम में एकाग्रता नहीं लगा पाते हैं और ना ही मन लगा के काम कर सकते हैं। ऐसे में मन बहुत ही चंचल होता है, एक जगह रुकती नहीं है। विद्यार्थियों के लिए ये बहुत ही भयानक अवस्था होती है। पढ़ाई करते हैं परंतु पढ़ाई का उपयुक्त तो फल नहीं मिलती, एग्जाम में अच्छे रिजल्ट नहीं आते हैं। व्यवसाय तथा नौकरी में भी बुद्धि एक जगह स्थिर नहीं होती है, इससे काफ़ी बुरा असर देखा गया है। इसीलिए माघ की पूर्णिमा एक अद्भुत चमत्कारी दिन होता है, जिस दिन छोटे-छोटे उपाय करके सुबह से शाम तक मैं बताऊंगी किस तरह से आप घर में छोटे-छोटे उपाय करके माघ पूर्णिमा के दिन में अपने भगवान को संतुष्ट कर सकते हैं तथा घर से किसी भी प्रकार का जो नकारात्मक ऊर्जाएं है उससे दूर भगा सकते हैं। माघ महीने में स्नान, दान, पूजा पाठ, जन्म, तप का बहुत ज़्यादा फल मिलते हैं। इस समय पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। मान्यता अनुसार माघ माह में भगवान विष्णु जल में वास करते हैं, इसीलिए हर जल गंगा के समान पुण्यदायी माना जाता है। अगर गंगा स्नान नहीं कर पाते हैं तो घर में अपने स्नान के पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिक्स करके फिर स्नान करें। यह गंगा स्नान के समान फलदायी होती है।
हिंदू शास्त्र के अनुसार सभी पूर्णिमाएं विशेष होती है तथा उनके विशेष महत्व होते हैं। माघ महीने की शुक्ल पक्ष की जो पूर्णिमा तिथि आएंगी वो बहुत ही विशेष फलदायी होगी। 16 फरवरी दिन रहेगा बुधवार। इस दिन विधि विधान से माता लक्ष्मी भगवान विष्णु जी के साथ पूजा करने से घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होती है। इस दिन घर पर सत्यनारायण भगवान की कथा करनी चाहिए। संभव नहीं है तो खुद भी भगवान की कथा पढ़ सकते हैं। साथ ही में पूर्णिमा का संबंध माता लक्ष्मी के साथ है, ऐसी मान्यता है। इस दिन कुछ उपाय कर लेने से माता लक्ष्मी की सुदृष्टि हमेशा हमारे ऊपर रहते हैं और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। आइए जान लेते हैं ऐसे कुछ उपाय मैं आपको बताऊंगी जिससे आपका घर धन धान्य से पूर्ण होगा, साथ में किसी भी प्रकार का नकारात्मक एनर्जी चली जाती है। maghi Purnima के दिन आपको मेन दरवाजे में मुख्य द्वार पर ये उपाय करनी है। मान्यता अनुसार हम जब भी कोई भगवान का पूजा पाठ करते हैं, भगवान को आह्वान करते हैं, माता लक्ष्मी के आह्वान करते हैं, तो माता लक्ष्मी सहित सभी भगवान घर के दहलीज होकर घर के अंदर प्रवेश करते हैं। इसीलिए घर के दहलीज हमेशा सुंदर, स्वच्छ और पवित्र होना चाहिए। इस दिन आम के या अशोक के पत्ते का तोरण बनाएं और घर के मुख्य दरवाजे के बाहर टांगे इसको, जो देखने में काफ़ी सुंदर और बहुत ही भव्य रूप देता है। इसके बाद हल्दी से स्वास्तिक बनाए घर के दरवाजे के दोनों तरफ। इसे रोली और कुमकुम से टीका करें, थोड़ा सा अक्षत से टीका करें। दहलीज के दोनों तरफ घी का दीपक प्रज्वलित करें और हाथ जोड़ करके प्रणाम करें। घी का दोनों दीपक के सामने एक एक फूल रखें। अगर पीला फूल या सफ़ेद फूल जो भी आपको अवेलेबल होगा, जो भी आपको मिल पाएगा, वही फूल से आप पूजा कर सकते हैं। इसके बाद माता तुलसी को जल चढ़ाए तथा उनको सामने भी एक घी का दीपक प्रज्वलित करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और उनके आशीर्वाद सदा सर्वदा हमारे ऊपर रहते हैं। इससे ऐश्वर्य का प्राप्ति होती है और घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। अब आते हैं हम दूसरे उपाय की तरफ। पापों से मुक्ति पाने का सबसे आसान और सबसे कारगर उपाय होती है दान। माघ पूर्णिमा के दिन किए गए दान कई ज़्यादा बढ़कर हमें लगता है। इसी दिन गरीब ब्राह्मणों को, छोटे बच्चों को या गरीब लोगों को, ज़रूरतमंद व्यक्ति को दान अपने सामर्थ्य के हिसाब से अवश्य करना चाहिए। इस दिन ठंडे के समय है, इसीलिए आप चाहे तो कंबल का भी दान कर सकते हैं। जगह का और ज़रूरत के हिसाब से दान करें, वो ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसके अलावा इस दिन तिल, घी, फल इत्यादि आप दान कर सकते हैं।
इस दिन काले तिल का दान करने से पितरों को शांति मिलती है। काले तिल का दान अवश्य करना चाहिए। इस दिन पितरों को तर्पण भी करना चाहिए। अगर आप चाहे तो गंगा में किसी भी पवित्र नदी के सामने या तो फिर घर पे ही पितरों के नाम पे एक दिया प्रज्वलित कर सकते हैं। इससे पितरों की आशीर्वाद प्राप्त होता है। घर के मंदिर में माता लक्ष्मी जी के सामने घी का एक दीपक जरूर जलाए, अखंड दीपक जलाए जो कि पूरी पूर्णिमा के रात में प्रज्वलित रहना चाहिए। इससे घर में धन वर्षा होती है और घर में कभी भी कोई चीज़ की कमी नहीं होती है। आज जो उपाय आप सभी लोगों को बता रही हूँ, ये सारे वो लोग भी कर सकते हैं जिसने व्रत नहीं धारण करके रखा है या तो फिर व्रत नहीं कर सकते हैं। माघ पूर्णिमा के दिन तीसरा उपाय आप कर ले। इस दिन भगवत गीता का पाठ करना, दान करना तथा भगवान विष्णु की सहस्त्र नाम करना बहुत ही अच्छा और फलदायी माना जाता है। मान्यता अनुसार जिस घर में इस दिन सत्यनारायण भगवान की कथा होती है, भगवान विष्णु की सहस्त्र नाम पाठ होते हैं, उनके घर में तो क्या दूर दूर तक भी कोई नकारात्मक एनर्जी नहीं रहती है। घर में सभी कार्य बनने के जोग बनने लगते हैं और जो काम रुका हुआ था, बहुत दिन से नहीं हो पा रही थी, ऐसे काम भी बनने लगती है। सभी संकट से मुक्ति मिलती है। साथ में इस तरह से भगवान विष्णु के नाम करने से घर में एक पॉजिटिव एनर्जी, एक सकारात्मक ऊर्जा तैयार होती है, जिससे आपका सभी बिगड़ा हुआ काम धीरे-धीरे बनने लगता है। अब आपको बताती हूँ चौथा उपाय क्या है। माघ पूर्णिमा के दिन तथा किसी भी पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु सहित माता लक्ष्मी पीपल का पेड़ में वास करती है। इस दिन पीपल का पेड़ में पूजा करने से तथा घी का दीपक प्रज्वलित करने से माता लक्ष्मी बेहद खुश होती है और दोनों हाथ भर के आशीर्वाद करती है। इस दिन सुबह सुबह पीपल वृक्ष को पानी चढ़ाना चाहिए। साथ में घी का एक दीपक जरूर प्रज्वलित करें। माता लक्ष्मी के नाम पे कोई सफ़ेद फूल जरूर चढ़ाए। ऐसा करके पीपल का वृक्ष का पूजा करने से घर में हमेशा सुख समृद्धि रहती है। माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से घर में सुख और शांति दोनों विराजमान होते हैं। अब आती हूँ नेक्स्ट उपाय की तरफ। चलिए हम अब जान लेते हैं पांचवा उपाय कौन सा है। दाम्पत्य जीवन में अगर मधुरता नहीं है, क्लेश और लड़ाई झगड़ा लगा रहता है, कोई मत का मिलन नहीं होती है, कुछ आप बोलते हैं सामने वाले कुछ और बोलते हैं, ऐसे में हमारा जीवन बिल्कुल दुखी हो जाता है और सुख का कोई छाया नहीं रहता है। ऐसे में चंद्रमा को प्रसन्न कर ले। साथ में ही चंद्रमा को जब आप अर्घ देंगे, प्रसन्न कर लेंगे तो दाम्पत्य जीवन धीरे-धीरे सुंदर होता जाएगा, संबंध में मधुरता आएगी।
चंद्रमा को प्रसन्न करने के लिए हमें चंद्रमा का सबसे प्रिय धातु चांदी की व्यवहार करना चाहिए। चांदी के एक लोटा ले लीजिए या चांदी के तैयारी भी कोई भी पात्र एक ले लीजिए। अगर चांदी के पात्र नहीं है तो एक स्टील का पात्र ले ले, लेकिन उसमें चांदी से बना हुआ कोई भी एक चीज़ डाल दे, यानी कि चांदी का कॉइन, अंगूठी या गहना, चूड़ी, छल्ला, जो भी आपके पास है वो एक चांदी का बना हुआ कोई एक चीज़ उसमें डाल दे। थोड़ा सा विशुद्ध जल ले ले, थोड़ा सा गाय का कच्चा दूध उसमें मिलाए, फिर थोड़ा सा चावल मिलाए, एक बतासा या मिश्री या शक्कर, सफ़ेद मीठा चीज़ें उसमें मिक्स करें। फिर चंद्रमा के तरफ देखते हुए हाथ को ऊपर करके, सर से ऊपर करके भगवान को स्मरण करते हुए चंद्रमा को अर्घ दे और मन ही मन भगवान से यही प्रार्थना करे कि आपका दाम्पत्य जीवन सुखमय मधुरमय हो जाए। भगवान के आशीर्वाद आपके दाम्पत्य जीवन को अच्छा बना दे। इस तरह से चंद्रमा का पूजा करने से दाम्पत्य सुख की प्राप्ति होती है, संपर्क में मधुरता आता है तथा घर में सुख शांति रहती है। आइए अब हम जानते हैं छठा उपाय कौन सी है। माघ के महीना भगवान श्री कृष्ण को बहुत प्रिय होती है। माघ के महीने में भगवान श्री कृष्ण को जो भी विधि विधान से पूजा करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। इस दिन पायसम यानी कि खीर बनाने का बड़े रिवाज है। चावल का सफ़ेद खीर बनाए, भगवान चंद्रमा को, माता लक्ष्मी जी को यानी कि घर की मंदिर में रखे, भगवान श्री कृष्ण को अगर भोग चढ़ाए तो वो बेहद खुश होते हैं और सभी भगवान का आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। इससे चंद्र दोष भी चला जाता है। चंद्र दोष जाने के लिए इस दिन सफ़ेद वस्तुओं का दान करना चाहिए, जैसे चीनी, बतासा, मिश्री, सफ़ेद वस्त्र, चावल, दूध, दही इत्यादि सफ़ेद वस्त्रों का दान करने से इस दिन चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है। पुत्र संतान की प्राप्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल जी की पूजा इस दिन बड़े विधि विधान से करें। हो सके तो उनको इस दिन सफ़ेद कलर का ड्रेस पहनाए, सफ़ेद फूल अर्पण करें और खीर, चावल का खीर बना के भोग चढ़ाए, पंचामृत स्नान करवाए तथा अपने संतान के लिए, और अगर आपके पास संतान नहीं है तो संतान प्राप्ति के लिए भगवान के पास आशीर्वाद मांगे। और आखिर में अब मैं आपको बताती हूँ वो सातवें उपाय क्या है जिससे आपका धन कोष हमेशा भरा रहेगा, कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी। ऐसा कभी नहीं होगा कि घर में किसी चीज़ के लिए पैसे चाहिए परंतु आपके घर में पैसे नहीं है। हो सकता है कि बहुत ज़्यादा धन की बरसात ना हो, लेकिन ऐसा मान्यता है कि पैसे की कभी कमी भी नहीं आएगी। माता लक्ष्मी हमेशा ही आपके ज़रूरत के समय आपके साथ रहेंगे। ये उपाय शाम के समय की जाती है।
माता लक्ष्मी की जहाँ पे आप पूजा करोगे, चाहे वो पूजा घर में है, चाहे वो अलग से पाटा बिछा के माता लक्ष्मी की अगर पूजा कर रहे, वहाँ पे एक लाल कपड़ा बिछा ले, उसके ऊपर ग्यारह कौड़ी रखे। ग्यारह कौड़ी के ऊपर हल्दी, कुमकुम, अक्षत इत्यादि लगा के तथा केसर लगा के टीका करें और सफ़ेद फूल चढ़ा के पूजा करें। पूजा के समय माता लक्ष्मी के एक माला का जप वहीं पे बैठ के करें और माता लक्ष्मी के पास हमेशा धन धान्य से भरा रहे मेरा कोष, ऐसे ही आशीर्वाद मांगते हुए उस रात को पूर्णिमा के दिन पूरे रात को माता लक्ष्मी के सामने वो ग्यारह कौड़ी रख दे। अगले दिन सुबह स्नान आदि कंप्लीट होने के बाद माता लक्ष्मी के सामने से वो लाल कपड़ा उठाए, साथ में वो ग्यारह कौड़ी एक साथ बांध के पोटला बना के जहां आप पैसे रखते हैं उस जगह पर रख दे। इससे आपकी धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी। जब भी आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, आपका कहीं ना कहीं से पैसे का जुगाड़ ज़रूर हो जाता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि घर में अन्न का या खाने का कमी हो गई है। माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा रहेगा और समृद्धि हमेशा रहेगा। माता लक्ष्मी की इस तरह से पूजा करने से घर के पैसे संबंधित सभी समस्याओं का नाश होता है। जैसे कि बिजनेस कर रहे परंतु बिजनेस अच्छे से आगे नहीं बढ़ रही है, नौकरी की बहुत चेष्टा कर रहे, कोशिश कर रहे परंतु नौकरी नहीं मिल पा रही है, बहुत ज़्यादा मेहनत कर कर रहे परंतु मेहनत का कोई फल नहीं हो रहा है। ऐसे में ये उपाय आप करके देख ले और देखें किस तरह से आपको माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस माघ पूर्णिमा में ये सारे उपाय कर ले जिससे आपका कभी भी धन धान्य का, समृद्धि का, मान सम्मान का कमी नहीं होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, हमें सपोर्ट ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।